दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं साढ़े आठ हज़ार रुपये के आसपास आने वाले इन्फिनिक्स और मोटो के दो बेहतरीन smartphone, जिसमें हमारे पास है infinix hot 30i और moto E40। तो इन दोनों smartphone की Unboxing और कंपैरिजन करेंगे एक साथ, नज़र डालेंगे basic features, look design, camera पर, देखेंगे कौन सा smartphone रहता है आपके लिए सबसे बेस्ट। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। चैनल पे आए हो फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो शुरुआत हम infinix hot 30i से करते हैं। सबसे ऊपर आपको नजर आएगा smartphone, इसे तो फिलहाल रखते हैं साइड में, और अंदर देखें तो आपको मिलेगा एक व्हाइट कलर का चार्जर अडेप्टर जो है 10 वोल्ट का, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से आपको मिलती है। और इसके बाद आपको मिलेगी एक व्हाइट कलर की type C USB cable, length और क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसके बाद फोन को सेफ्टी प्रदान करने के लिए एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस मिल जाता है अच्छी क्वालिटी का। और लास्ट में quick start guide, user manual और सिम इजेक्टर पिन ही दी गई है। आते हैं moto E40 पर। तो यहाँ पर बॉक्स को जैसे ही आप ओपन करोगे तो smartphone आपको नजर आएगा। इस पर पहले से कवर लगा हुआ भी आपको दिख जाएगा। ये रहा इसके साथ मिलने वाला फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट टीपीयू केस, अच्छी क्वालिटी का है ये भी। और इसके बाद एक ट्रे मिलती है और अंदर quick start guide, user manual, charger adapter normal सा दिया गया है, छोटा सा ब्लैक कलर का, ये भी 10 वोल्ट का है, 5 वोल्ट 2 एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से आपको मिलेगी। यूएसबी केबल आपको ब्लैक कलर की मिलती है और चेक करने पर ये भी टाइप सी निकल के आती है। लेंथ और क्वालिटी यहाँ भी आपको सही मिल जाती है। बात करें दोनों smartphone के प्राइस की, infinix hot 30i आपको मिलता है आठ हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये का और moto E40 आपको मिलेगा आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का। दोनों हमारे पास हैं four G B sixty four G B variant. In hand feel दोनों ही smartphone हाथ में काफ़ी कंफर्टेबल लगते हैं, काफ़ी अच्छे से आप इन दोनों smartphone को हाथ में कैरी कर सकते हो। लेकिन दोनों smartphone का जो बैक पैनल है वो थोड़ा डिफरेंट टाइप का आपको मिलेगा। बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल आपको hot 30i में मिलता है, जिस पर आपको काफी अच्छे कट्स भी देखने को मिलते हैं। हल्का फुल्का लाइट रिफ्लेक्शन काफी बढ़िया लग रहा है। नीचे इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग की गई है, प्लास्टिक बॉडी है दोस्तों। कवर की जरूरत पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि इसका जो कैमरा मॉड्यूल है लेंस हल्के से उभरे हुए आपको नजर आएंगे। दो बड़े बड़े साइज के बराबर लेंस नजर आ रहे हैं, जहां पर आपको मेन कैमरा दिया गया है 50 मेगापिक्सल का और 0.08 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light दिया गया है। वहीं moto E40 का जो बैक पैनल है उसमें आपको लाइनिंग नजर आ रही होंगी, हल्के हल्के रेजेस भी फील हो रहे हैं, स्क्रैचेस कम आएंगे, कर्वी है इसके कॉर्नर और यहाँ फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। Hot 30i में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर नजर नहीं आया होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर राइट साइड में जो पावर ऑन की है उसी पर अटैच्ड मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो कैमरा मॉड्यूल है ट्रिपल कैमरा के साथ आता है ये smartphone और लेंस आपको छोटे छोटे मिलते हैं, जहां मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, टू मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर और टू मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light. दोनों smartphone की पावर को हमने ऑन कर लिया है। इनकी जो ब्राइटनेस है इसे भी हंड्रेड परसेंट करके रखा हुआ है। अब आप करीब से दोनों के डिस्प्ले को देखिए, स्क्रीन में आपको ब्राइटनेस और कलर्स काफी बढ़िया नजर आएंगे दोस्तों। 500 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस इन्फिनिक्स दे रहा है। मोटो E40 में आपको ओनली 400 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिलती है। हालांकि आउटडोर इजीली आप यूज कर सकते हैं दोनों smartphone का। इसके अलावा एज और बेजल्स दोनों smartphone के कॉर्नर और ऊपर में काफी पतले पतले नजर आएंगे, लेकिन नीचे चिन दोनों में आपको बहुत ज्यादा दी गई है और इन्फिनिक्स के मुकाबले में मोटो में थोड़ी और ज्यादा आपको नजर आएगी। इसके अलावा स्क्रॉल अप करें तो यहाँ आपको सारे एप्लीकेशन नजर आते हैं। मोटो E40 ने काफी क्लीन यूआई रखा है दोस्तों। यहाँ पर आपको ना ही कोई फालतू प्री इंस्टॉल ऐप और ना ही आपको यहाँ पर ब्लूटवेयर एप्लीकेशन, ना फालतू गेम्स यहाँ पर इंस्टॉल मिलते हैं। सारे के सारे गूगल की ओर से यूजफुल एप्लीकेशन ही आपको यहाँ पर नजर आएंगी। वहीं infinix Hot 30i में आपको कई सारे ब्लूटवेयर एप्लीकेशन और फ्री इंस्टॉल एप्लीकेशन नजर आ रही होंगी। कुछ तो इन्फिनिक्स के खुद की एप्लीकेशन है, लेकिन यहाँ पर जो पाम स्टोर और ये कॉल केयर और ए एच ए गेम्स बीज नामक एप्लीकेशन है, ये जो एप्लीकेशन होती हैं आउटडोर में खुद ब खुद रन करती हैं, आपको बार बार नोटिफिकेशन भेजती हैं, फोन को स्लो तक कर देती हैं और अनइंस्टॉल तो होती ही नहीं है और डिसेबल करने के बाद खुद ब खुद कभी-कभी ऑटोमेटिक ही इनेबल भी हो जाती है। दोस्तों आप क्या कहते हैं, ये फ्री इंस्टॉल फालतू के ब्लोटवेयर एप्लीकेशन फोन में मौजूद होने चाहिए या नहीं होने चाहिए, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। टच दोनों का काफी स्मूथ लग रहा है। अभी नए नए smartphone है तो टच बहुत ही स्मूथ है। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको दोनों smartphone में दिया गया है। चलिए अब बात करते हैं दोनों smartphone के डिस्प्ले की। तो 6.6 इंच की H D plus I P S L C D के साथ आता है infinix Hot 30i, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है twenty two nine, screen resolution seven twenty into sixteen twelve pixel और pixel density two sixty seven P P I की आपको इसमें मिलती है। वहीं मोटो E40 में आपको मिलती है 6.5 इंच की H D plus I P S L C D, जिसका aspect ratio twenty two nine, screen resolution seven twenty into sixteen hundred pixel और पिक्सल डेंसिटी 270 पीपीआई की दी गई है। दोनों smartphone के वेट की बात की जाए तो 191 ग्राम का है Hot 30i और मोटो E40 है 198 ग्राम का, जबकि दोनों के अंदर 5000 mAh की बैटरी लगी हुई है। 9.1 mm की थिकनेस के साथ मोटो E40 आता है, 8.4 mm की थिकनेस के साथ infinix Hot 30i आता है। स्लिम smartphone है Hot 30i। चलिए दोस्तों अब हम सेटिंग पे नजर डालेंगे। शुरुआत इन्फिनिक्स से करते हैं। तो इसकी सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे अंदर इंटरफेस कुछ ऐसा पाओगे, जहां सबसे ऊपर my phone का ऑप्शन है। इसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है। XOS दिया गया है इसमें, जिसका वर्जन है twelve point zero point zero, device name model name mention है। एंड्रॉइड 12 के साथ आता है ये smartphone, जिसमें आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है। मीडियाटेक हीलियो G37 का चिपसेट मिलता है जो बेस्ड है 12 nm के फैब्रिकेशन पर। पावर VR G8320 के ग्राफिक आपको इसमें मिलते हैं। कैमरा डिटेल्स यहाँ पर मेंशन है। रैम मैनेजमेंट में चलें तो यहाँ पर आपको four G B RAM plus one G B virtual RAM दिख रही होगी।
इस पर क्लिक करें तो अंदर आपको मैम फ्यूजन का ऑप्शन मिलता है, इसे भी ऑन करेंगे तो आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें रैम को और बढ़ा सकते हैं पूरा चार जी बी तक, यानी कि आठ जी बी रैम वाला इसे बना सकते हैं। बाकी चौंसठ जी बी का स्टोरेज स्टोरेज आप बढ़ा सकते हैं इसमें भी वन टेराबाइट तक। बाकी storage type E M M C five point one आपको इसमें मिल जाता है। RAM type L P D D R four X. E forty की ओर आते हैं दोस्तों, और यहाँ पर भी सेटिंग को ओपन करें तो इसकी सेटिंग का इंटरफेस कुछ अलग देखने को मिलेगा, जहाँ सबसे नीचे अबाउट फोन सेक्शन और इसके अबाउट फोन सेक्शन के अंदर ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नजर नहीं आती है दोस्तों। रैम यहाँ पर दी गई है four G B, Android version eleven आपको इसमें मिलता है। थोड़ा पुराना मॉडल है दोस्तों, इसमें 1.8 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिलता है और चिपसेट यूनिसोक टी सेवन हंड्रेड का दिया गया है, जो बेस्ड है ट्वेल्व एन एम के फैब्रिकेशन पर। माली जी फिफ्टी टू के ग्राफिक आपको मिलते हैं। RAM type L P D D R four X, sixty four G B का स्टोरेज, एक्सपेंडेबल मेमोरी आप चाहो तो यहाँ भी वन टेराबाइट तक बढ़ा सकते हैं। Storage type E M M C five point one का आपको इसमें भी मिल जाता है। बाकी दोस्तों इन दोनों smartphone की सिंगल फुल Unboxing चैनल पर मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, आप जाके वहां पर देख सकते हैं। कैमरा टेस्ट वहां पर किया है और क्या-क्या स्पेशल फीचर्स हैं वो सारा कुछ आपको डिटेल्स में बताया है। तो फ्रेंड्स अब बात आती है हमें इन दोनों smartphone में से कौन सा smartphone परचेज करना चाहिए। तो इन्फिनिक्स यहाँ पर थोड़ा लेटेस्ट मॉडल है जो कि काफी प्रीमियम डिजाइन के साथ आता है। वहीं पर moto E forty थोड़ा सा ओल्ड डिजाइन हो गया दोस्तों। बैक पैनल भी इसका उतना खास नहीं लगता दोस्तों। बाकी कैमरा मॉडल तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे, ट्रिपल कैमरा के साथ आता है। रियर में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और ऊपर की साइड 3.5 mm का ऑडियो जैक मिलता है। दोनों smartphone के जो राइट साइड है पावर ऑन की और वॉल्यूम रॉकर्स यहाँ पर मिल जाते हैं। मोटो आपको एक एक्स्ट्रा की भी दे रहा है जिसका यूज आप गूगल असिस्टेंट के लिए कर सकते हैं। और लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों एक साथ लगा सकते हैं दोनों smartphone पर। बॉटम में 3.5 mm का ऑडियो जैक इन्फिनिक्स में मिलेगा। बाकी प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर ग्रिल्स दिए गए हैं। यहाँ पर पर्सनली मुझे infinix hot 30i थोड़ा बेटर smartphone लगा, लेटेस्ट smartphone है और आपको इसमें फोर जी बी वर्चुअल रैम का सपोर्ट भी मिल जाता है। डिज़ाइन भी काफ़ी बढ़िया है। बाकी तो अपनी अपनी पसंद होती है। मोटो यहाँ पर थोड़ा पुराना मॉडल हो गया है, साढ़े आठ हज़ार रुपये इस पर मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगा कि आप खर्च कीजिए। हाँ, आठ हज़ार रुपये से कम कीमत में अगर आपको मिल रहा है और पंच होल डिस्प्ले आपको पसंद आती है तो ये smartphone आपके लिए बढ़िया रहेगा। बाकी तो अपनी अपनी पसंद आप कमेंट बॉक्स में बताइए। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में अगली Unboxing के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।